नमस्कार दोस्तों, आज सभी लोगों को एक नया तरीके का फ्रॉड लेके आया हूँ, जिसमें आप सभी आज के समय में बहुत सारे लोग इस तरीके के फ्रॉड में फंस रहे हैं और फंसने के बाद उनसे बहुत सारे पैसे की डिमांड की जाती है। और ये एक ऐसा फ्रॉड है जिसके बारे में कोई भी व्यक्ति किसी दूसरे व्यक्ति को नहीं बताता है, जिसे बोलते हैं वीडियो कॉल फ्रॉड। इस वीडियो कॉल फ्रॉड में होता क्या है, आपके पास एक अननोन नंबर से वीडियो कॉल आता है और जब वीडियो कॉल आता है तो आप उस वीडियो कॉल को उठा लेते हैं और वीडियो कॉल उठाने के बाद एक सामने से एक न्यूड वीडियो या न्यूड महिला आपके सामने होती है और आप उसके साथ आपकी फेस कैप्चर कर लिया जाता है। और कैप्चर करने के बाद जब आप उस वीडियो कॉल को ख़त्म कर देते हैं तो थोड़ी देर बाद आपके पास फ़ोन आना चालू हो जाता है कि आपका एक वीडियो हमारे पास है जो आपके व्हाट्सअप नंबर पर भेज दिया जाता है या आपके फेसबुक के मैसेंजर पर भेज दिया जाता है। और फिर उसके एवज़ में आपसे फिरौती की डिमांड की जाती है कि यदि आप पैसे नहीं देंगे तो आपका ये जो वीडियो है हमारे पास है, ये हम सोशल मीडिया अकाउंट्स पे शेयर कर देंगे या आपके जितने भी मिलने वाले हैं, परिचित हैं, उनके नंबर पर हम फॉरवर्ड कर देंगे। यदि आप पैसे हमको दे देंगे तो हम ऐसा नहीं करेंगे। आप सोचते हैं सभी लोग, बहुत सारे लोग इस बात में आ जाते हैं और उन लोगों द्वारा मांगी गई फिरौती दे देते हैं, जिससे कि क्या होता है कि वो, वो एक बार अगर उनको फिरौती आपने दे दी तो वो मल्टीपल चैनल्स के थ्रू आपसे पैसे मांगने लग जाते हैं। अब ये फ्रॉड होता क्या है, कैसे है, मैं आपको इसके बारे में थोड़ी सी जानकारी देता हूँ और इससे बचने का तरीका भी बताता हूँ, जिससे कि यदि आप इस तरीके के फ्रॉड में फंस जाते हैं तो इससे आप कैसे बच सकते हैं, कैसे बाहर निकल सकते हैं। चलिए आइए देखते हैं। अब ये फ्रॉड होता क्या है, बेसिकली इसमें आपको कोई महिला जो रहेगी यहाँ पर या महिला की पूरी जो गैंग रहेगी, जो साइबर फ्रॉडर की गैंग रहेगी, वो आपको किसी भी सोशल मीडिया अकाउंट के माध्यम से आपको यहाँ पर रिक्वेस्ट भेजेंगे। जब आपके पास वो रिक्वेस्ट आ जाएगी तो आप उस रिक्वेस्ट के एवज में रिस्पॉन्स करते हैं। जैसे कि रिस्पॉन्स देखा, आपके पास रिक्वेस्ट आई तो आपने सोचा किसी महिला की रिक्वेस्ट है या आपके किसी मिलने वाला उसका मित्र दिखेगा आपको, आपका मित्र जो है उसका फ्रेंड है, तो वो आप उस फ्रेंड रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट कर लेंगे। फिर वो मैसेंजर पर आपको मैसेज भेजना चालू करेंगे। मैसेंजर किसके माध्यम से, फेसबुक, इंस्टाग्राम या किसी दूसरे अन्य सोशल नेटवर्किंग प्लेटफॉर्म के माध्यम से आपसे बात करना प्रारंभ कर दी जाएगी। जब आप इनसे बात कर लेंगे, बात करने के बाद वो आपसे बोलेगा कि चलिए हाँ हम वीडियो कॉल पे बात करते हैं, तो वहाँ पर नंबर एक्सचेंज की बात आएगी। या तो वो मैसेंजर के माध्यम से वीडियो कॉल करेंगे या आप व्हाट्सअप के माध्यम से, व्हाट्सअप का जब नंबर एक्सचेंज हो जाएगा तो व्हाट्सअप के माध्यम से आपसे फ्रेंड बातें करना चालू कर देंगे। जब ये बातें चालू हो जाएंगी तो फिर वो आपसे बोलेंगे चलिए वीडियो कॉल पे हम बात करते हैं। तो वीडियो कॉल पे जब आप बात करना चालू करेंगे तो उधर से एक वीडियो कॉल आएगा। अब जैसे आप उस वीडियो कॉल को उठाएंगे तो एक वहां पर न्यूड महिला सामने से रहेगी या कोई न्यूड वीडियो वहां पर चला दिया जाएगा, जिसमें आपका फेस जो रहता है, क्योंकि जब भी वीडियो कॉल होता है तो आपका सामने से फेस कैप्चर हो जाता है, तो उस आपके फेस के साथ उस वीडियो न्यूड वीडियो को कैप्चर कर लिया जाएगा। और कैप्चर होने के बाद जब आप उस वीडियो कॉल को समाप्त कर देंगे, जब आपका वीडियो कॉल समाप्त हो जाएगा, बंद हो जाएगा, उसके बाद थोड़ी देर बाद आपके पास मैसेज आएगा कि आपका एक वीडियो हमारे पास है, यदि आप या तो वो स्कैमर खुद ही लगाएगा या उसका कोई मिलने वाला व्यक्ति जो साथी है वो फोन लगाएगा या मैसेज करेगा कि आपका एक वीडियो हमारे पास है, यदि आप इस वीडियो को सोशल मीडिया अकाउंट्स पे ट्रेंड करने से या अपलोड करने से रोकना चाहते हैं तो आप हमको इसके एवज में पैसे दीजिए। अब आदमी यहाँ पर अपनी बदनामी के डर से यहाँ पर जो पैसे उनके द्वारा मांगे जाते हैं, ज़्यादा पैसे नहीं मांगते, वो दो या तीन हज़ार पाँच, धीरे धीरे फिर वो किसी जैसे यूट्यूब मैनेजर के नाम से या किसी पुलिस वाले के नाम से फ्रिक्वेंटली आपको दो दो पाँच पाँच दिन में फ़ोन लगाएंगे, जिससे कि आपको डरा डरा कर आपसे यहाँ से मल्टीपल चैनल्स के माध्यम से पैसों की डिमांड की जाएगी। और आप जब यहाँ पर पूरी तरीके से डर जाएंगे तो वो आपसे पैसे मांगेंगे और आप वो पैसे यहाँ पर उनको देते रहेंगे। जब आप यहाँ पर पूरी तरीके से त्रस्त हो जाते हैं तब आदमी किसी दूसरे के साथ इस तरीके के वाक्य को शेयर करता है, क्योंकि अभी जितने भी केसेस हुए हैं उसमें व्यक्ति आगे से लेकर कोई बात नहीं बताता, लेकिन जब उस बहुत ज़्यादा पैसे का नुकसान हो जाता है तब वो कि पुलिस में कंप्लेंट करता है या किसी अन्य सोर्स के माध्यम से कंप्लेंट दर्ज कराता है। तो मैं यहाँ पर आपसे यही कहूँगा कि यदि इस तरीके के फ्रॉड में आपके पास कोई भी आप बचना चाहते हैं इस टाइप के फ्रॉड से, तो मैं एक आपका इसको सिंपल तरीका यही बताता हूं कि कोई भी व्यक्ति जिसको आप बिल्कुल भी नहीं जानते हैं, अगर किसी अननोन नंबर से आपके पास या अननोन सोशल मीडिया अकाउंट से कोई रिक्वेस्ट आती है जिस व्यक्ति को आप नहीं जानते, उसकी रिक्वेस्ट आपको एक एक्सेप्ट नहीं करनी है। दूसरी, आपके पास यदि कोई अननोन कॉल आता है, वीडियो कॉल आता है अननोन नंबर से जो आपके कॉन्टेक्ट लिस्ट में नहीं है, तो उस वीडियो कॉल को आपको नहीं उठाना है। यदि आपको लगता है कि उठाना भी है तो कम से कम अपना जो कैमरा है उसको बैक कर लें या अपने कैमरे के ऊपर अंगूठा रख लें या इस तरीके से रख लें जिससे कि आपका फेस कैप्चर ना हो पाए। यदि इस तरीके का कोई फ्रॉडर होगा, अगर वो देखेगा कि आपने अपना कैमरा बंद कर रखा है तो वो ऑटोमेटिक आपका कॉल काट देगा और आपको डबल से वो इस तरीके के कॉल नहीं करेगा। तो अब यहाँ पर आप ये कर सकते हो। अब यदि आप यहाँ पर फंस जाते हैं तो फंसने के बाद बचने का तरीका यह है कि यदि अब वो आपको कॉल करते हैं और आपसे पैसे की डिमांड करते हैं तो आपको बिल्कुल भी नहीं डरना है और आपको बोलना है कि मैं पुलिस में शिकायत कर रहा हूँ। आप वहां पर जैसे ही बोलोगे पुलिस में शिकायत कर रहे हैं तो वो आपको आगे से डराना बंद कर देंगे। और आप इसकी एक complaint cyber crime dot G O V dot in एक वेबसाइट है cyber crime की, उसके ऊपर जाकर अपनी कंप्लेंट रजिस्टर्ड करा सकते हैं। मैं इसका डिस्क्रिप्शन में अभी यहाँ पर लिंक में दे दूंगा और अभी आपको वीडियो में आगे मैं बता देता हूं कि कहां पर जाकर आप इस तरह की शिकायत दर्ज कर सकते हैं। Thank you.